हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंटों के लिए, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम बहुत ही आवश्यक बात करने वाले हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, मैं ज़्यादा घुमाऊंगा नहीं, सीधा पॉइंट पे आते हैं। देखिए, क्लास ट्वेल्थ स्टूडेंटों के लिए ये वीडियो बनाया जा रहा है और इसमें यही बात बताना है कि सबसे पहले कि जो स्टूडेंट सीरियस हैं, जो इस चैनल पे सीरियस हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, उनको ये बातें जानना चाहिए कि अभी तक हमने कितने चैप्टर को क्या-क्या हमने कंप्लीट करा दिया है और क्या-क्या इसके बाद अभी हमें पढ़ना है, क्योंकि समय आपके पास बहुत ही कम है। अब दो से तीन महीने आपके पास रह गए हैं, ठीक है, तीन महीने आपके पास हैं, तीन महीने में से एक महीने तो यही यूं ही निकल जाएगा। कभी आपने नहीं पढ़ा, कभी आपने आपको तबीयत खराब हो गया या अदर बहुत सारे आ, <coughs> हो जाते हैं, ठीक है, तो उस समय आपने मान लेते हैं सपोज डेट आपने नहीं पढ़ा, ठीक है, तो दो महीने हैं, कैसे हमें आगे पढ़ाई करना है ये सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट हम करते हैं। तो इसको जान लीजिए, मैं यही कहूँगा पाँच मिनट लगेगा पर जान लीजिए, अदरवाइज आप जानते होंगे कि मैं तीन आ, आपको कितना चार सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ। एक है physics, मैं चार ही आपको सब्जेक्ट को थोड़ा बहुत सिखा पाता हूँ। एक है physics, एक है chemistry और एक है Hindi और एक है English. ये बात आपको पता होगा कि मैं चार सब्जेक्ट आपका मेन लेकर चल रहा हूँ, ठीक है। तो अब इसमें ये आता है कि बायोलॉजी और मैथ में नहीं पढ़ा रहा हूँ। बायोलॉजी का पहले ही मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ा दिया है, बता दिया है आपको, बट वो सब आपको तैयार करने के लिए हमने बताया था कि दूसरे बहुत सारे टीचर हैं जो अच्छा अच्छा पढ़ाते हैं, उनसे आप जाकर यूट्यूब पर ही पढ़ सकते हैं, फ्री में वो पढ़ा रहे हैं, ठीक है। बहुत से ऐसे ऐसे चैनल हैं, तो आप जाकर उनसे पढ़ लीजिएगा। मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बुक से ढूंढ कर आपको बता दिया था, ठीक है। मैथ का तो मैं जानता ही नहीं हूँ, ठीक है। तो देखिए, ये जो आ, मैं सिंपल सा यही कहूँगा कि आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता दूं कि देखिए जो physics है ना, उसका क्लास ट्वेल्थ में हमने 80% सिलेबस को कंप्लीट करा दिया है, ठीक है। इसमें जो होता है chemistry में, वो भी हमने 80% आपके सिलेबस को कंप्लीट करा दिया है। ये आप बात समझ जाइए। सबसे पहले हम physics और chemistry पर ही बात कर लेते हैं। तो physics और chemistry में 80-80 प्रतिशत सिलेबस पहले ही हमने कंप्लीट करा दिया है, जिसमें हमने प्लेलिस्ट भी बनाया दिया है class twelfth physics, class twelfth physics important question 2024, इस तरीके का प्लेलिस्ट बनाया गया है। यदि आपको ढूंढना जानते हैं कि प्लेलिस्ट कैसे हम देखें, तो आप जाकर थोड़ा सा प्लेलिस्ट चेक कीजिएगा, वहाँ पे सब आपको मिल जाएंगे। लगभग मुझे लगता है कि इसमें सत्तर अस्सी, सत्तर अस्सी इसमें दोनों में साठ सत्तर वीडियो होंगे ही। physics के लिए साठ बना दिया गया होगा, और chemistry के लिए भी 60 या 70 बना दिया गया है वीडियो, तो उतना काफ़ी है। 60-70 टॉपिक को यदि आप तैयार करते हैं तो काफ़ी रहेगा। और भी जो 20% जो बचे हुए हैं वो भी हम आपको जल्द ही करा देंगे, ठीक है। दो महीने है ना, तो एक महीने मुझे लग रहा है कि एक महीने में मैं ये 20 जो परसेंटेज जो बचा हुआ है ये हम करा देंगे। उसके बाद अब आता है कि इसमें 20% में क्या आपका बचा हुआ है। देखिए इसमें कुछ टॉपिक हैं जो आपके बचे हुए हैं, उसके साथ साथ दो और बातें हैं जो है आपका बचा हुआ है। एक है numerical, ठीक है, और एक है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, एक है कुछ इंपॉर्टेंट वीवीआई टॉपिक हैं। ये जो कुछ टॉपिक हैं जो बचे हुए हैं अभी, ठीक है। तो देखिए numerical का आपको पता है कि numerical का हमने लगभग दो वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट, ऐसे तो चैप्टर वाइज हमने कराए ही हैं। उसके बाद हम संपूर्ण किताब के जो वीवीआई क्वेश्चन है numerical का वो हम करा रहे हैं। और ऐसे आपको पता भी होगा कि physics के लिए हमने दो वीडियो बना दिया है, पार्ट वन बनाया था, फिर से पार्ट टू भी बन गया है, जल्दी आपका पार्ट थ्री भी मिलने वाला है, कल आपको या परसों मिल जाएंगे, ठीक है। तो numerical इतने बात है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हमने बहुत ही पहले हमने आपको 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको कराए हैं, ठीक है, तो वो आप देख लीजिएगा। आप इतना लिखेंगे ना class twelfth physics objective question brother sir, इतना लिखकर सर्च करेंगे वीडियो मिल जाएगा। फिर से इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है तो 80% करा दिए हैं, उसमें से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो भी हम आपको आगे करा देंगे, ठीक है। तो इसके लिए numerical के लिए आपको ज़्यादा तैयार रखना है, ठीक है, क्योंकि numerical भी आपका पंद्रह नंबर तक का तो है ही, आ ही जाता है, दस से पंद्रह नंबर आपको numerical से मिलता है। तो मैं कहूँगा मिस नहीं करना है, जो भी numerical का पार्ट है उसको ज़रूर देखिएगा। जहाँ तक chemistry की बात करें, chemistry में भी हमने numerical का सेशन स्टार्ट कर दिया है, जिसमें हम केवल वीवीआई क्वेश्चन को करा रहे हैं। उसके साथ साथ जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी इसमें बचा हुआ है जिसको हमें कराना है, और उसके बाद आपका अभी आता है वीवीआई क्वेश्चन, तो ये हमें कराना है। देखिए numerical का भी आपको पता होगा कि आपको कल ही आपको वीडियो मिला था दूसरा पार्ट का, तो दो वीडियो numerical का पहले ही हमने बना दिया है जो वीवीआई क्वेश्चन है संपूर्ण किताब से। तो आगे भी ये सीरीज आपका चलता रहेगा। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ऑब्जेक्टिव वो भी हम जल्दी आपको कराएंगे, और पहले भी हमने कराया हुआ है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लिखेंगे ना कि class twelfth chemistry objective question brother sir, तो आपको वीडियो मिल जाएगा वो सभी जितना हमने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराया है उन सभी को तैयार कर लीजिएगा। उसके बाद वीवीआई क्वेश्चन भी है, तो ये हम सब आपको करा देंगे। तो फिलहाल आपको numerical और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, numerical और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ये आपको ज़्यादातर मैं कराऊंगा। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉरी वीवीआई जो क्वेश्चन है, जैसे कोई टॉपिक है तो वो सब हम आपको करा देंगे, जैसे प्रोटीन की संरचना है, ठीक है, तो ये सब हम आपको कराएंगे। अगला आता है ऑब्जेक्टिव जो क्वेश्चन है ये हमने करा दिया है, तो आप जाकर जरूर देख लीजिएगा।
आते हैं अब हिंदी और इंग्लिश पे, तो ये दोनों आप याद रखेंगे ना, numerical आपका आएगा, फिर से इंपॉर्टेंट टॉपिक आएगा, तो ये आप करा लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम physics, chemistry, बायोलॉजी, मतलब physics की, chemistry का, हिंदी, इंग्लिश का, फिर से physics और chemistry का numerical का, ठीक है, सबका हमने लिंक दे दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Telegram का भी लिंक दिया है, उस पर क्लिक करके आज आप पूरा चेक कर लीजिए कितना कितना वीडियो किसमें बनाया गया है, सब टॉपिक कंप्लीट करा दिया गया है, ठीक है। आप सोच रहे हैं कि सर अभी इतना ये टॉपिक बचा हुआ है, जो टॉपिक बचा हुआ है आप पहले चेक कर लीजिए लिंक में क्लिक करके, उसके बाद अगर कोई टॉपिक बचे ना तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और जहाँ तक हिंदी की बात करें तो देखिए हिंदी में भी जो भी हम जो वीवीआई क्वेश्चन है वो सब हम आपको करा दिए हैं। इस इंग्लिश में भी जो वीवीआई क्वेश्चन है ये भी हमने आपको करा दिया है, तो आप ज़रूर इन सभी को चेक कर लीजिएगा, इंग्लिश और हिंदी का भी। इसमें कुछ आपके जो निबंध हैं, जैसे कि आ, और भी बहुत सारे निबंध दो तीन हैं, वो हम आपको करा देंगे। लेटर हमने आपको कंप्लीट करा दिया है, रश्मि रथी जो है वो भी हमने करा दिया है, बहादुर एक कराना है, ठीक है। तो ये कुछ टॉपिक हैं जो हम आपको जल्दी करा देंगे। इंग्लिश में भी आ, जो ऐसे है, लेटर तो हमने सब करा दिया है। ऐसे की बात करें निबंध का तो वो हम आपको जल्दी करा देंगे, कुछ तो हमने करा दिया है लेटर आर्टिकल। इसमें जो क्या होता है पॉल्यूशन पे एक आर्टिकल लिखने के लिए आ जाता है ऐसे, तो वो सब हम आपको करा देंगे, तो निश्चिंत रहना है। और भी जो टॉपिक है वो हम आपको कराएंगे, परंतु इन दोनों का खासकर आप जाइए चेक कीजिए कि कितना हमने टॉपिक पढ़ा दिया है और उतना टॉपिक आपको तैयार है कि नहीं। तो ये वीडियो बनाने का मेरा यही मकसद था कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आज कम से कम आप जाइए और क्लिक करके आप पहले चेक कीजिए कि कितना आपको तैयार है, ये सभी वीडियो आपने पढ़ा हुआ है कि नहीं। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी हमने Telegram लिंक का ज्वाइन दे दिया है, तो Telegram लिंक पर क्लिक करके और Telegram ज्वाइन हो जाइए और वहाँ से अपनी पढ़ाई कीजिए, क्योंकि वहाँ पर फ्री में नोट्स आपको मिल जाएंगे इन सभी क्वेश्चन का। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।